औरत को कैसी ज़िंदगी गुज़ारनी चाहिए? नेक और वफ़ादार औरत की निशानियाँ। मर्द कभी भी तसव्वुर से इश्क नहीं करता, उसे इश्क के लिए भी किसी की पहली मुलाकात की ज़रूरत होती है। ये तो औरत होती है बेवकूफ़, एक नाम, एक एहसास, एक आवाज़ के पीछे रोग लगा लेती है। लड़कियों को एतबार की बारिश में इतना नहीं भीगना चाहिए कि जिस्म नज़र आने लगे। लोग प्यार के लिए होते हैं और चीज़ें इस्तेमाल के लिए। बात तब बिगड़ती है जब चीज़ों से प्यार और लोगों को इस्तेमाल किया जाए। किसी इंसान से बार बार इस बात का तज़किरा ना करें जिसका जवाब देते हुए इसके जज़्बात मजरूह हों। ज़िंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए समझना पड़ता है। वक्त आपका है, चाहो तो सोना बना लो और चाहो तो सोने में गुज़ार लो। दर्द वो होता है जो हमें दूसरों को तकलीफ़ में देखकर महसूस हो। वरना अपना दर्द जानवरों को भी महसूस होता है। जो तुम्हारी ख़ामोशी से तुम्हारी तकलीफ़ का अंदाज़ा ना कर सके, इसके सामने ज़ुबान से सिर्फ़ लफ़्ज़ों को ज़ाया करना है। जो शख्स तुम्हारा गुस्सा बर्दाश्त करे और साबित कदम रहे, वही सच्चा दोस्त है। लोगों को इसी तरफ इसी तरह माफ़ करो जैसे तुम खुदा से उम्मीद रखते हो कि वो तुम्हें माफ़ कर देगा। हमारी ज़िंदगी में किसी का चले जाना इतना तकलीफ़ नहीं होता जितना इसके चले जाने के बाद हमारे दिल में इसकी मोहब्बत का ठहर जाना अज़ियत देता है। एक अक्लमंद औरत किसी मर्द की मोहब्बत में मुब्तला होने से पहले इसकी किरदार पर नज़र रखती है। दिल दुखाने पर भी जो शख्स आपसे शिकायत तक ना कर सके, इस शख्स से ज़्यादा मोहब्बत आपको कोई नहीं कर सकता। जितनी ज़हानत बात कहने के लिए दरकार होती है, इससे दुगनी ज़हानत दूसरे शख्स की बात सुनने और समझने के लिए दरकार होती है। शरीफ़ औरत जब किसी से एक बार जुड़ जाए, बस फिर वही इसका सब कुछ होता है। किसी और साये का सवाल ही पैदा ना होता।
जान दे देगी, शिर्क का ख़याल तक ना लाएगी। एक बीवी अपने शौहर से नाराज़ थी तो कहने लगी, मुझे नहीं रहना आपके साथ, आप मुझ पर गुस्सा होते हो, मैं बस चली जाऊँगी। वो बैठे मुस्कुराने लगी। मैंने और सुनाई, वो फिर मुस्कुराने लगे। मैं सुनाती रही, वो मुस्कुराते और हर बात पर मुझे प्यार से बुलाते, मुस्कुराते, फिर बोले, जब दिल करे गुस्सा निकाल लिया करें। मुझ पर ही निकालना है, आप किसी और पर थोड़ी निकालेंगी। तब मैं इन मर्दों का सोचने लगी जो छोटी सी बात पर औरत को छोड़ देते हैं और इसकी ज़िंदगी ख़राब होती है। इन्हें मोहब्बत नहीं होती, वरना जो मर्द मोहब्बत कर ले वो तो सब सुनकर अपनी ज़ात की तज़लील करा कर भी मोहब्बत पर कायम रहता है। ऐसी औरत बहुत खुशनसीब है और मैं इन्हीं खुशनसीब औरतों में से हूँ। नेक और वफ़ादार औरत की निशानियाँ। जिस औरत के चेहरे पर हया हो, याद रखें सुर्खी पाउडर से इंसान के हुस्न व जमाल में इज़ाफ़ा नहीं होता बल्कि हया से होता है। जिसकी ज़ुबान के अंदर शीरीनी हो, जब खाविंद से बात करे तो नरम लहजे से करे। जिस औरत के दिल में नेकी हो यानी बद और बुराई ना हो और वो नेक नीयत है। औरत के हाथ हर वक्त काम में लगे रहते हैं हों, जो बच्चों का, बड़ों का और खाविंद का ख़याल रखती हो, ऐसी औरत वफ़ादार और नेक होती है। अपना और दूसरों का।